वेल्कम बैक नाजरीन अच्छा खुश्णों साब अब ये बताईएगा चेर्में सेनेट स्विस्ट तफीर को हटाने का मुतालिबा क्यों कर रहे हैं देखें रदर अबानी एक सूड़ो इंटलेक्शल आदमी है वो बाद मामलात में अपनी पार्टी जो है उसके मामलात का ख्याल नहीं रखता वो चेर्मेंट सानिट है वो कुछ भी कर सकता है मसला अभी रदर अरबानी ने कहा कि सूर्चर लेंड के सफीर को हमें हटा देना चाहिए मसला यह है कि कल जो मैंने यहां डिसकस किया था कि रजा रबानी हो या कोई पाकिस्तानी उसका मसला यह है कि सूर्चर लेंड में गाड़ियों पर बसों पर टैक्सियों पर पाकिस्तान मुखालिफ पोस्टर क्यों लगें पाकिस्तान मुखालिफ पोस्टर लगाने वाली ताकत कौन से थी हमारे हाँ जो कुछ हमारी वजारत खारजा कहती है या हमारी वजारत खारजा जानती है या हमारी वजारत खारजा का फीडबैक है वो ये है कि ये सब कुछ भारत ने करा रहा है और बिलिटस्तान लिबरेशन आर्मी जो है उसका एक आदमी है दो आदमी है दस आदमी है उनकी सरपरस्ती भारत कर रहा है लेकिन कुछ लोग खहते हैं कि इस मामले में अमरीकी सिया ये भी पीछे नहीं है लहाज़ा रज़र अबानी अगर ये कह रहे हैं कि सूर्टे लैंड के सफीर को हटाया जाए तो रज़र अबानी साहब से मेरा सवाल ये है कि आप अमरीका के बारे में क्या कहेंगे क्या उस बारे में यही मतालब़ करेंगे कि अमरीकी सफीर को हटाया जाए या अमरीकी सफीर को वापस बेज़े जाए मैं उनसे कावर बात पूछना चाहता हूँ कि कुछ अरकाने पार्लिमेंट गए थे आर्मी चीफ से मिलने जनरल कमर जावेद बाजवा से मिलने के लिए गए थे मेरे सवाल ये है कि वो क्या जवाब लेकर आए और क्या जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो माना है कि वो पार्लिमेंट में आएंगे क्या ये आपके डाइलाग वाली तजवीज है कि डाइलाग अब होगा इधारों के दरमें और फिर आप से ये भी पूछना है कि क्या इस डाइलाग को नवाज शरीफ की हमायत हासल है क्या इस डाइलाग को आशिफ ली जर्दारी की हमायत हासल है क्या इस डाइलाग को इमरान खान की हमायत हासल है और अगर ये सारी हमायते हासल है तो ये डाइलाग कहां से चुरू होगा फौरी तो पर तो पाकिस्तान की एक्जिस्टन्स का मामला है मैं समझता हूँ पाकिस्तान माशी तो पर माली तो पर इतना कमजोर हो चुका है कि फौज चाहेगी कि पाकिस्तान कमजोर नहो, मसलां उन्होंने एक बात की है बजट की, कि हमें बजट का इतना हिसा मिलता है, लेकिन साथ ही उनने ये बता दिया है कि बजट जो मिल रहा है, जो मिलता है, वो थूड़ा है, हमें नया जंगी साज़ व सामान खरीद दिना है, लेकिन इस हकूमत का बियानिया और है कल ऐसन अकबाल ने कहा कि कौम जंगी साथ उसामान से नहीं यूनिस्टियों से पहचानी जाती है लेजा रज़र अरबानी साथ आप इन सारे सवालात के जवाब देना पसंद करेंगे और इस कौमी डायलाग का जो आप दारों से करना चाहते है क्या इनके नतीजे में नवाज शरीफ वापस आ जाएगा नवाज शरीफ इस मुल्क का मुन्तखिब वजिर आजम था इस मुल्क का तो चप्रासी जो सरकारी तोर पर चप्रासी बरती हो जता है उसे इटाना मुश्किल होता है उसमें कई महीने और कई साल लगते है वा नवाज शरीफ को बीस करूर अवाज ने मुन्तखिब किया वजिर आजम बनाया लेकिन सुबह वो प्राइम निस्टर था और दुपएर को प्राइम निस्टर नहीं था तो रज़र अरबानी साहब आपको ये भी बताना होगा कि इसका क्या हल है कि पाकिस्तान का प्राइम निस्टर कान से पकड़ कर निकाल दिया जाता है पाकिस्तान का प्राइम निस्टर अकामा की बन्याद पर निकाल दिया जाता है मैं सब मैं हो सकता है अगर मुझ पर यही केस हो तो शायद मुझे याद भी ना हो कि मैंने कोई अकामा ले रखा है और मैं अपने डिक्रेशन्स में वो ना दूँ और फिर जिसकी इतनी जाइदाद हो इतना कुछ हो उससे अगर एक गलती हो गई तो उसकी तस्हीर की भी जाज़त होनी चाहिए मगर हमारे हाँ तो कुछ बातें तैय हो जाती है और फिर वो ही होता है जो आपने देखा अब एक और बात पाकिस्तान के माली मामलाथ पर और माशी मामलाथ पर गुफटगू करते हुए सवाल यह है एक कार के प्लांट था जो एक बहरी जाज़ पर पाकिस्तान आया था या पाकिस्तान लाया गया था इस पर जो तनाज़ा हुआ दूसरी पार्टी यानि उस तरफ का ठेकेदार चला गया बेनर कौमी दारों में और वहाँ पर उसे रिलीफ मिला और पाकिस्तान को डेड़ अरब डालर का जर्माना हो गया अब सवाल यह है कि हम और बहुत से जर्माने दे रहे हैं और यह भी एक सवाल है कि हम रोज तर्की तर्की करते रहते हैं हम रोज तयब अर्दगान अर्दगान की रट लगाते हैं हमारे हुक्मरान रोजाना तर्की जाते हैं यह ठीक बात है कि हमने फैसला किया है यानि पाकिस्तान और तर्की ने कि इस तनाज़े को हम खुफिया रखेंगे और खुफिया रखके हम इस पर कोई नई डील करेंगे लेकिन सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान को ये कारके प्लांट जो है इस तरहे खड़ा रखना चाहिए था क्या उसने कोई बिजली पैदा की क्या हमारा बुरान इतना शदीद था कि कारके को लाना जरूरी था और उस वक्त के वजिर आजम से ये पूछा जाना चाहिए कि हज़ूर आप ने उस कारके से क्या फाइदा लिया आप ने कारके को क्यों बुलाया और अगर तो लोग मुतमेन हों अदारे मुतमेन हों तो ठीक वरना एक रफरेंस और सही फिर एक और बात भी कहनी है वो कहते हैं कि हमने अपने बियानियां पर जो इस वक्त उनका बियानियां है उस पर अमरीका को इतमाद में लिया है मैं कहता हूँ खाजा असिफ साब आपको अमरीका को इतमाद में लेने की क्या जरूरत थी वो तो कहते थे कि दैशत गर्दा आपके हाँ चुपे गुए हैं आप नहीं मानते थे आप का जवाब जो होता था वो लिश्कर एताबा और जैश महम्मद के हावाले से मुक्तलिफ होता था फिर आप आए और आपने आते ही वो बियानियां देने शुरू कर दिया जो अमरीका और भारत का था लेज़ा आपने उन्हें मुतमें क्या करना है मुतमें तो पाकिस्तानी कौम को करना है कि वो आपके बियानियां से मुतमें है या आपके बियानियां पाकिस्तानी कौम मानती है क्या पाकिस्तान के इदारे आपके बियानियां के साथ हम रकाब हैं अगर नहीं है तो फिर ख जौद्रिनिसार कहता है जो कुछ आपने किया है या आपका बियानिया है उस बियानिया के बाद इंडियन मीडिया क्या कर रहा है ये दिखने की जरूरत है फिर आपको पता लगेगा कि आप कहां खड़े हैं और इंडियन मीडिया आपके साथ किस तरह से खेला है ये बात या सब एक वेवलेंथ पर हैं और हम जो हैं वो सब उनके मुश्टिका समझ ले मद्द मुकाबल हैं या वो सारी एजन्सिया हमारे खिलाफ काम करती हैं हमारी सोच के खिलाफ काम करती हैं लेज़ा खाजसाब मुझे आपकी बात से इताफाक नहीं है आपको अमरीका कोई कुछ ज्यादा मुतमेन करने की जरूरत नहीं थी एक ऐसे ही चोटी सी कबर है कि विफाकी हकूमत ने मुलक में पांच टेकनालोजी यूनस्टियां काइम करने का फैसला किया है मेरा सवाल बि फाकी हकूमत से कि आप ने पहले जिन यूनस्टियों की इजाज़त दी उन में से कितनी हैं जो एची सी के मेयार पर पूरी उतरती हैं आप चाहें तो आप कहते हैं इनकी यूनस्टियां इनकी डिग्रियां जेली हैं आप चाहें तो आप कहते हैं इनकी डिग्रियां असली हैं असल में ये आपका बियानिया है जब लोगों के बच्चे साल हाँ साल पढ़ने के बार डिग्रियां लेने लगते हैं तो H.E.C. काती है ये यूरिश्टी ठीक नहीं है सवाल ये है कोई यूरिश्टी सिर्फ एक दिन किस तरह से चली अगर उसे H.E.C. की हमायत हासिल नहीं थी चुकि यूरिश्टी को जिकर हो रहा है ओपन यूरिश्टी के वाइस चांसलर डाक्टर शाहिद सिदिकी ने कहा है कि कबाईली और बलोच तुलबा को हम मैट्रिक तक मुफ्त तालिम देंगे और फिर हम आनलाइन चीनी जबान भी बात अच्छा है मैं भी चीनी जबान शिखना चाहता हूँ आँ चीन करता रहूंगा इदर देखता रहूंगा लेकिन ओपन यूरिश्टी ने अगर आनलाइन सेंटर काइम कर लिया हैं या कर रहे हैं तो यकीन ये एक बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ा कदम है जी अच्छा ठीक है आपको क्या लगते है मरियम नवाज की जो स्टेटमेंट्स हैं वो पाकिस्तान की सियासत को मतासर कर रही हैं देखें मरियम नवाज में कहा था कि हमारी जो जीद हैं वो दरसल उन अधीदा कुवतों के खिलाफ हैं जिनों ने हमारे हलके से लोग भी उठा स्वाल यह है कि वो दिन कब आएगा जब हम अपने एदारों का इतराम करेंगे जब हम अपने एदारों का दिल से इतराम करेंगे मैंने यहां कहा था तजवीज दी थी कि इसमलियों चार साल के लिए कर दें सदर का टनेवर चार साल के लिए कर दें और ये भी कहा था कि जनरल कमर जावेद बाजवा को जब वो रिटार हो तो चार साल के बाद अभी उन्हें बता दिये जाए कि आप मुल्क के आइंदा सदर होंगे कम इसकम फौश का इक्तदार में शरीक होना यकीनी बना दिया जिए देखें एक बंदा चार साल बिलाज शरकते गहरे बहुत कुफ़त वाला होता है और फिर अचानक वो सड़क पर होता है इस वक्त महुत सारे जगड़े हैं और उन जगड़ों में एक जगड़ा ये है कि मुझे ये बताया गया बहुत सारे लोगों ने बताया कि नए वजीर आजम को बाद कुफ़तों ने ये मश्वरा दिया कि वो नमाज शरीफ की रट अपनी तक्रीरों में ना लगाए उन्हें कहा कि आप बार बार नमाज शरीफ का नाम न ले कोई जरूरी नहीं कि आप अपने हर तक्रीर बन गए कि नमाज शरीफ ने ये फरमाया लेकिन मैं समझता हूँ शाहिद खाकान अबासी खाकान अबासी का बेटा है और इन्होंने एक तवील अर्था एक्तदार एंजाय किया है नमाज शरीफ की वेज़से लहाज़ा उन एदारों के कहने पर शाहिद काकान अबासी ने अपना वतरीका नहीं छोड़ा और वो अमरीका से भी हर बात करते हुए नवाज शरीफ का हवाला देते हैं उनकी क्यादत तस्लीम करते हैं लहाज़ा कुछ हलकों में कुछ बाद हलकों में अभी दबी दबी जबान में ये बात है कि शाहिद खाकान अबासी के खिलाफ करारदादे अदमे एतमाद लाई सवाल ये है कि ये हलके क्या सूचते हैं क्या कभी इस मुल्क में इस्तेकाम आएगा मसलिए बड़ी ही तसली की बात थी कि नवाज शरीफ अगर चले गए तो अपने बाद एक वजिरियादम दे गए और अगर उनकी एक्सरियत थी तो उन्हें की पार्टी इक्तदार में र लेकल हम अब शाहिद काकान अबासी के खिरा करारदादे अद्म इतमाद लाने की बात करते हैं तो मेरे खाल है ये ठीक नहीं है मेरे ख़्राल है चौदरी-निसार भी जिनको को ब़ाज हलके फरंक्मैंन बना कर पेश कर रहे हैं शायद हैंरन की ये सोच नहीं है जो हलके उ की शकल में इंटर्प्रेट करते हैं वो शायद उन्हें सही इंटर्प्रेट नहीं करते बसन उन्होंने अगर मरियम नवास को बच्चा का तो उनके लिए मरियम बच्ची है वो बजर्ग हैं वो उनका अपस का जगड़ा है वो उनका अंदर का जगड़ा है उसे दूसरों की सोच दूसरों की खायश के मताबक बहराल नहीं लिया जा सकता अब मुस्लिम लीगी हलकों में एक बात उमीद पैदा कर रही है और उमीद ये है कि सदर मुमलिकत बहुत जल्द सुप्रिंग कोटा पाकिस्तान को एक ये रफरेंस बेजने ये उठ आखर शड़ाल थे अगर नाईल हुए हैं तो वो कितने अर्से के लिए नाईल हुए हैं बात तो ये है कि रफरेंस अगर चला भी जाए और फैसला आ हो के आभी जाए एक सवाल बहत important है कि क्या Muslim League मतहिद है जब नवाज शरीफ एक्तदार से अलग हुए थे मैंने एक ही बात कही थी कि नवाज शरीफ अगर Muslim League को मतहिद कर लेते हैं और Muslim League मतहिद नजर आती है तो इनके एक्तदार को कोई खत्रा नहीं है इस वकत خطرہ یہ ہے کہ کال اور پرسوں دو دن میں نے پارلیمنٹ میں جا کے دیکھا دونوں ایوانوں کے اجلاس چل رہے تھے لیکن دونوں اجلاسوں میں کورم پورا نہیں تھا اور حکومت اور اپوزیشن مل کر یہ کوشش کر رہے تھے کہ کوئی پارلیمنٹ کے ان دونوں ایوانوں کی की तादाद की निशानदाई नहीं करें लहाजा इजलास चलता रहा कोरम पूरा नहीं हुआ और किसी ने पॉइंट आउट भी नहीं किया कि भाई इसको पॉइंट आउट कर दे और कोरम नहीं सब ने इसमें अपनी बेज़ती समझी और ये वज़ियाजम तो जो इस वक्त हैं वो आते हैं पार्लिमेंट में लेकिन वो लोग जो पार्लिमेंट की जीनत हैं पार्लिमेंट की इज़त हैं वो पार्लिमेंट में नहीं आते हैं, वो पार्लिमेंट में आने को अपनी हद तक समझते हैं, और उन में जनाब इमरान खान भी एक है, जनाब इमरान खान ने जो बात पार्लिमेंट में करना होती है, वो बाहर जाके करते हैं, हलाकि वो ये बातें पार्लिमेंट में कर सकते ह लोग या स्पीकर या डिप्री स्पीकर या चेर्मन जो पैनल का हुता है उन्हें ये मालूम है कि इमरान खान इंपार्टिट है शाहतो वो भी इस बात पर खुश है कि चले ये बात इवान में नहीं हो रही है लेकिन जब आप कहते हो के पारलीमेंट को मुकदम जानाँ पारलीमेंट को अहम जाना है जब लीडर आफ अपोजीशन कहते हैं खुर्शी चाह कि आपने पार्लिमेंट को एहम नहीं जाना इसलिए आप इस सुर्थाल से दोचार हुए मैं समझता हूं पार्लिमेंट को कोई भी आहमियत नहीं दे रहा है अगर पार्लिमेंट को एहमियत देते तो शायद ये सुर्थाल पैदा नहोती जी अच्छा ठीक है खुशनू सब रहो तहसीन क्या कोई नया काम कर रहे है देखें रहो तहसीन एक तो आजाद ख्याल आदमी है इन्फरमेशन के अफसर है लेकिन वो ज़रा मुटर इफार रही एक तो उनका मुख़दमा चला है हाई कोट में बलके चल रहा था जहां जाके हकोमत ने ये कहा है कि उन्हें O.S.D. बना दिया गया है वो नुकरी में तो हैं सर्विस में तो हैं लेकिन उन्हें O.S.D. बना दिया गया है अब उनका एक अफसर मकर्र हुए था उस इनकारी मैं ये पूछता हूँ कि अगर हकूमत के पास कोई सबूत नहीं है तो राव ताहसीन को जो इतना सीने अरफसर है उसे आप OSD बना के क्यों रख रहे हैं फिर आप कितना अरसा OSD बना सकते हैं फिर डानली से बड़ा मतनाज़े मामला है मसले राव ताहसीन तो अदालत चले गए बाकी लोग तो अदालत में नहीं गए अब हकोमत की ये कुमट्मेंट के वो सर्विस में हैं असल में वो जो काम जिस जो आप पूछ रही हैं वो ये है के राव ताहसीन एक किताब लिख रहे हैं वो किताब कैसे लिख सकेंगे वो गवर्मन के मलाजम है शायद ये बात जो है वो आखरी से तक नप पहुंच सके वैसे शुमीद ये है कि एक एदारे ने उन से राप्ता किया मिल्की एदारे ने अशाती एदारे और उनसे कहा है कि आप किताब लिखें और वो इस पर तियार हो गए हैं कि वो किताब लिखेंगे डान लिक्स के बारे में कि इस क्या कौन सा किरदार कैसा था लेकिन मैं उन से पूछता हूं कि ये कैसे मुमक्न होगा कि कि आप इंडीपेंडली कोई किताब लिख सकें एक खबर पर इतना तनाजा था तो आप इतनी बड़ी बात खोलने जा रहे हैं आपको ये खोलने की इजाज़त दी जाएगे बहुत शुक्रिया खुशनूल साब आगे आने वाले प्रोग्राम से मज़ीड डिसकॉशन्स करेंगे अभी प्रोग्राम से दीजे इजाज़त लाँ उप्रोग्राम से फे को था रहे हैं प्रोग्राम से मज़ीड टी जा हैं लाँ डिसकॉशन्स करेंगे आने आगे इतनी कि आपको ये इतनी जाएगे जाब आपको ये जाएगे बारावे जाएगे झाले पुशनूल